आज हम आप लोगों को डीएनए के कार्य बताएंगे, अर्थात Function of Deoxyribonucleic Acid के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो देखिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला कार्य है डीएनए आनुवंशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशागत करता है। बता दें कि डीएनए आनुवंशिक पदार्थ है या हेरिडिटरी मटेरियल होता है। डीएनए का पूरा नाम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होता है और इसका कार्य है आनुवंशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, मतलब माता-पिता से उनकी संतानों में ले जाना, और संतानों के ऐसे लक्षण जो उनके माता-पिता से मिलते-जुलते हैं, आनुवंशिक लक्षण या आनुवंशिक गुण कहलाते हैं। तो कुल मिलाकर के पहला कार्य हुआ कि डीएनए आनुवंशिक गुणों को माता-पिता से उनकी संतानों में ले जाता है। फिर अगला कार्य है डीएनए एंजाइमों के निर्माण को नियंत्रित करता है। बता दें कि एंजाइम एक तरीके के प्रोटीन होते हैं जो कोशिकाओं के अंदर उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। उत्प्रेरक का मतलब होता है किसी अपक्रिया की गति को बढ़ाने वाला। एंजाइम शब्द का प्रयोग सबसे पहले कुहने ने किया था। जो एंजाइम शब्द है इसका प्रयोग सबसे पहले कुहने ने किया। एंजाइम को हिंदी में विकर कहते हैं, विकर। तो ये जो एंजाइम होते हैं या जो विकर होते हैं, ये जीवन की सभी उपापचय क्रियाओं का नियमन करते हैं। फिर आते हैं अगले कार्य पर। अगला कार्य है डीएनए क्रोमेटिन जाल का अधिकांश भाग बनाते हैं। तो डीएनए क्रोमेटिन जाल का अधिकांश भाग बनाते हैं। तो हम सभी लोग जानते हैं कि जो क्रोमेटिन जाल होता है, ये जो कोशिका होती है, कोशिका के केंद्रक में पाया जाता है। मतलब जो सेल होता है उसके अंदर जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में एक धागे नुमा संरचनाएं फैली रहती हैं जिसे क्रोमेटिन जाल या क्रोमेटिन तंतु बोला जाता है। फिर आते हैं अगले कार्य पर। अगला कार्य है डीएनए द्वारा ही जीवों में उत्परिवर्तन होते हैं। उत्परिवर्तन का मतलब मैंने आपको पहले ही बताया है कि जब किसी जीन के डीएनए में कोई स्थायी परिवर्तन होते हैं तो उसे ही उत्परिवर्तन कहा जाता है या म्यूटेशन अंग्रेजी में बोला जाता है। उत्परिवर्तन शब्द जो है इसका नाम सबसे पहले हुगो डी व्रीज ने दिया था, हुगो डी व्रीज। और उत्परिवर्तन पर फुल वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख भी सकते हैं। तो इस प्रकार से डीएनए से ही जीवों में उत्परिवर्तन होते हैं, क्योंकि जीन न्यूक्लिक अम्ल के बने होते हैं और न्यूक्लिक अम्ल डीएनए होता है। RNA भी न्यूक्लिक अम्ल है, लेकिन यह केवल कुछ पादप वायरसों में ही पाया जाता है, बाकी सभी जीवों में डीएनए ही आनुवंशिक पदार्थ पाया जाता है। फिर आते हैं अगले कार्य पर। अगला कार्य है डीएनए प्रोटीन संश्लेषण की सूचना mRNA द्वारा राइबोसोम को भेजता है। mRNA यानी मैसेंजर RNA के द्वारा राइबोसोम को भेजता है और क्या भेजता है? तो प्रोटीन संश्लेषण की सूचना को। राइबोसोम में स्थित rRNA प्रोटीन निर्माण के स्थल की भूमिका अदा करता है। जो राइबोसोम में rRNA होता है, राइबोसोमल RNA जो होता है, वो प्रोटीन निर्माण के स्थल की भूमिका अदा करता है और कोशिका द्रव्य में उपस्थित tRNA यानी ट्रांसफर RNA एमिनो अम्लों को श्रृंखलाबद्ध करके राइबोसोम पर एकत्रित करता है और प्रोटीन को बनाता है। तो mRNA, rRNA और tRNA ये RNA के प्रकार हैं। मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं RNA पर। फुल उसमें मैंने संरचना भी समझाया हुआ है और RNA के प्रकार के बारे में भी बताया हुआ है।